नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चेनल में अगर दोस्तो आप पॉली टेक्निक कॉलेजी में अड्मिशन लेने की सोच रहे हैं और आपने अपनी 10th या फिर 12th क्लास है जो कंप्लीट कर ली है और आगे मेकेनिकल ब्रांच में है जो करते हैं तो दोस्तो वीडियो के लास तक जरूर देखें तांजो सभी सुजेक्ट्स के बारे में आपको अच्छी तना है जो पता चल सके और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बैल आकन को प्रेस कर लीजिए तांजो द तुछ चली दोस्तो आजका यह हमारा वीडियो है जो शुरू करती हैं दोस्तो सब्सक्राइब को जानने से पहले मैं आप आप सभी को बता दिता हूं मेकैनिकल डिपलोंमा कोर्स है जो तीन साल का रहता है जिसमें हमारे टूटल सिक्समेस्टर है जो रहती है आपको इस च देख सकते हैं तो दोस्तों डिपलोमा इंगेनिकल ब्रांच के सेकिंड समेस्टर में जो हमारे सुझेक्ट्स रहेंगे आप ऊपने सकते हैं फिर्स स्व्यक्ट जो हमारा रहेंगा English and Communication स्केल पार्ट व और उसके बाद सब्यक्ट जो हमारा रहेंगा Journal Workshop Practice Part2 और इसके बाद थर्ड जो सब्यक्ट हमारा रहेंगा Engineering mais पार्ट और उसके बाद फूर्थ जो हमारा सब्यक्ट रहेंगा basic of information technology और उसके बाद 5th जो हमारा subject रहेगा mathematics 2 और उसके बाद 6th जो हमारा subject रहेगा chemistry part 2 और उसके बाद subject number 7 जैने की physics part 2 तो दोसो यह है total 7 subjects जो की second semester में आते हैं mechanical branch की और उसके बाद दोस्तों अगर आपने जानना है mechanical branch की third semester में क्या कहें subjects रहती हैं उस वीडियो को देखने के लिए आपको इस वीडियो के description में link मिल जाएगा या फिर आप इस वीडियो के आई बटन पर क्लिक करके भी उस वीडियो को देख सकते हैं और अगर आपको यह वीडियो पसंदा यह तो वीडियो को लाइक जुरूर कर दीजिए और इसी तरह दोस्तों डिप्लोमा कोर्स से